नमस्कार दोस्तों, India ab bolega news चैनल में आप सभी का स्वागत है। Jaunpur के नगर कोतवाली क्षेत्र के बलुआ घाट में सोमवार की दोपहर महिला की गला रेत कर हत्या कर दी गई। इसको लेकर तरह तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं। घटना के समय घर पर कोई सदस्य नहीं मौजूद था। सभी लोग वलीमा में शामिल होने गए थे। सूचना पर पहुंची police ने मौके से एक चाकू को भी बरामद किया है। अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं है। बता दें कि बलुआ घाट निवासी तीस वर्षीय सबीना पत्नी इरफान सोमवार की दोपहर में घर पर अकेली थे। उसके परिवार के सभी सदस्य बक्सा के रन्नों में निकाह के बाद वलीमा में शामिल होने गए थे। इस दौरान दोपहर में आम दिनों की तरह घर पर दरवाजा खुला था। पास पड़ोस का कोई व्यक्ति घर पर बुलाने पहुंचा। सबीना का आवाज न आने पर लोग ऊपर चले गए, जहां सबीना बेहोश हालत में मिले। इस पर लोगों ने इसकी जानकारी सबीना के पति व ससुर को दी। सूचना मिलते ही परिवार के लोग वलीमा छोड़कर घर पहुंच गए, जहां पर स्थिति को देखकर police को सूचना दिया गया। कोतवाल मिथिलेश मिश्रा की मौजूदगी में police ने मामले की जांच की। कोतवाली प्रभारी के मुताबिक महिला का गला चाकू से रेता गया है। शव के बगल में हत्या में प्रयुक्त चाकू भी बरामद हुआ। police ने आसपास के लोगों से पूछताछ करने के बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। सबीना का मायका बक्सा के रन्नो गांव में है। उसकी 10 वर्ष पहले इरफान से शादी हुई थी। इरफान नगर के ओलनगंज में एक सैलून में नाई का काम करता है। अभी तक इन दोनों की एक भी संतान नहीं थी। घटना के बाद ससुर मोहम्मद इसहाक मौके पर पहुंचकर बेहोश हो गए। परिजन इसको लेकर हत्या का आरोप लगा रहे हैं। अभी तक मामले में मायके पक्ष से कोई नहीं पहुंचा है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।